नमस्कार, City Post live के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आपके लिए एक बड़ी खबर है, आप बड़ी भी कह सकते हैं और इसको एक विचार से जोड़कर भी देख सकते हैं, क्योंकि पूरे देश की जो राजनीति है उसका चरित्र ही अजीब सा हो गया है। वैसे तो कहा जाता है कि राजनीति का चरित्र एक ही होता है और सत्ता के शीर्ष पर जो बैठा हुआ प्रभु होता है उसका नजरिया भी एक ही हो जाता है। यानी वो लोकप्रिय फैसले लेने में ज़्यादा रुचि रखता है, जरूरी फैसले लेता ही नहीं है। और ऐसे ही फैसले सत्ता के शीर्ष पर बैठे हुए प्रभु ले रहे हैं लगातार। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी के शहर का नाम बदलो पॉलिटिक्स में अब नया मोड़ आ गया है। लगातार वो शहर का नाम बदल रहे हैं, दनादन फैजाबाद को अयोध्या कर दिया, इसी तरह से कई शहरों के नाम बदल रहे हैं। अब योगी के कैबिनेट के एक मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने ही योगी पर निशाना साध दिया है। शहरों का नाम बदले जाने के फैसले से नाराज मंत्री ने कहा है कि स्टेशन और शहरों का नाम बदले जाने का से कुछ होने वाला नहीं है और यह एक नाटक भर है। यह सब जरूरी मुद्दों से सरकार जनता का ध्यान भटकाने के लिए कर रही है। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि नाम बदलो पॉलिटिक्स से किसी का कोई भला होने वाला है नहीं, भले सरकार का भला हो जाए, यानी उसकी जो बुराई है भले छिप जाए और उपलब्धियाँ को लेकर उपलब्धियों को लेकर जो सवाल लोग करते हैं भले करना बंद कर दें, लेकिन इससे जनता का भला नहीं होने वाला है। इतना ही नहीं, योगी के इस मंत्री ने yogi adityanath से BJP नेता shahnawaz hussain, केंद्रीय मंत्री mukhtar abbas naqvi और उत्तर प्रदेश के योगी मंत्रिमंडल के मंत्री मोहसिन रजा का भी नाम बदल देने की मांग कर दी है।
भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि ये मुगलों के नाम से है, तो भारतीय जनता पार्टी में उनके राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं shahnawaz hussain, केंद्रीय मंत्री हैं mukhtar abbas naqvi, राज्य मंत्री हैं मोहसिन रजा। पहले इन तीनों लोगों का नाम तो बदल दें। ये तीनों जो उनके साथ मुस्लिम चेहरा है, इन तीनों का नाम तो बदल दें।
यानी उनका कहना है कि अगर आप शहर का नाम बदल रहे हैं और आपको लगता है कि शहर के नाम बदलने से ही सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो आपकी सरकार में, आपकी पार्टी में जो अल्पसंख्यक नेता हैं उनका नाम भी बदलिए। और उन्होंने इन तीन नेताओं का नाम गिना भी दिया है। तो ये तीन नेता निशाने पर आ गए हैं। इनके बहाने योगी पर निशाना साध दिया है उन्हीं के मंत्री ने। योगी सरकार के मंत्री अशोक राजभर ने कहा कि, ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि BJP में तीन बड़े मुस्लिम चेहरे हैं और ये shahnawaz hussain और mukhtar abbas naqvi हैं जो देश स्तर के नेता हैं, उनको सभी जानते हैं। मोहसिन रजा तो उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के ही मंत्री हैं। सबसे पहले इनका नाम बदल देना चाहिए और देखा जाना चाहिए कि क्या असर होता है इसका देश और प्रदेश की राजनीति पर। पुराने नाम में कोई दोष है और नाम बदलने से ही सब कुछ ठीक हो जाना है तो इन नेताओं का नाम क्यों नहीं बदला जाना चाहिए? तो ये सवाल योगी के विरोधियों ने नहीं उठाया है, बल्कि उनके कैबिनेट के मंत्री ने ही खुद उठा दिया है। आपको पता है कि नाम बदलो पॉलिटिक्स को लेकर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह भी बिहार में काफ़ी सक्रिय हैं और इस मामले को तूल देने की लगातार कोशिश करते रहे हैं। उन्होंने पिछले दिनों सीधे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को टारगेट किया और पटना जिले के शहर बख्तियारपुर का नाम बदलने की मांग रख दी थी।
ये लोग नहीं जानते बिहार के बख्तियारपुर में खिलजी ने बक, जो किया यहाँ लूटा, नालंदा को लूटा और आज उसके नाम पर बख्तियारपुर है। मैं तो मांग करूंगा कि पूरे देश में, बिहार में भी जो नाम मुगलों के नाम से जुड़ा हुआ है उन नामों को हटाना चाहिए।
गौरतलब है कि नीतीश कुमार का बचपन बख्तियारपुर में गुजरा है। वे आज भी बख्तियारपुर विधानसभा क्षेत्र के ही वोटर हैं, वहीं पर उनका घर भी है और ऐसे में गिरिराज सिंह द्वारा बख्तियारपुर का नाम बदलने का मुद्दा उठाया जाना काफ़ी मायने रखता है। और उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया है कि जो सेकुलर पॉलिटिक्सियन हैं, जो सेकुलर राजनीति करते हैं, उनको पता नहीं क्यों पेट में दर्द हो रहा है नाम बदलने से। नाम बदलने से तो ठीक हो रहा है। उत्तर प्रदेश में योगी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो जो मामला उत्तर प्रदेश में गरमाया हुआ है और जिसको लेकर खुद योगी अपने ही मंत्री के निशाने पर हैं, बिहार में केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह नीतीश कुमार पर निशाना साध रहे हैं। अब देखना ये है कि क्या उत्तर प्रदेश की तर्ज पर बिहार में भी वो कामयाब होंगे शहर और स्थान का नाम बदलवाने में। मुझे नहीं लगता है कि नीतीश कुमार इतना दबाव में कभी आ सकते हैं, क्योंकि नीतीश कुमार तो अपने सेकुलर क्रेडेंशियल के लिए जाने जाते हैं और BJP के साथ रहकर भी, सरकार चलाकर भी अपने सेकुलर क्रेडेंशियल को अभी तक बचाते रहे हैं। तो शहरों के नाम अगर वो बदलने लगेंगे उत्तर प्रदेश की सरकार की तरह, तो मुझे लगता है कि बहुत तगड़ा झटका लगेगा उनके सेकुलर क्रेडेंशियल को। लेकिन BJP के नेता तो मान नहीं रहे हैं, इसको हवा दे रहे हैं। देखिए क्या होता है, ये राजनीति है और राजनीति में सब कुछ जायज है, केवल परिस्थितियां तय करती हैं कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, किससे दूरी बनाना है, किसके करीब जाना है। नेताओं की अपनी कोई इच्छा, व्यक्तिगत इच्छा कोई मायने नहीं रखती। आपको हमारी ये खबर अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है और पिछले दो महीने में पैंसठ हज़ार से ज़्यादा लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। आप ऐसे ही हमारा सहयोग करिए, हमारा समर्थन करिए, आप तक हम ताज़ा तरीन खबरें लेकर आते रहेंगे। नमस्कार।